हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ constable executive male and female का DelhiPolice में जो पोस्ट आई है उसके रिलेटेड ये नोटिफिकेशन आया है, SSC द्वारा जारी किया गया है। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि उसकी ऑनलाइन डेट जो है अप्लाई करने की वो क्या है। तो इसकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन की जो डेट है सबमिट करने की वो है आपकी 1 अगस्त 2020 से 7 सितंबर 2020 तक। लास्ट डेट जो है आपकी वो हो गया आपकी 7 सितंबर 2020 साढ़े ग्यारह बजे तक रात में, ठीक है। Last date and make time for making online fee payment, fee payment के लिए जो आपकी होगी 9 सितंबर 2020 साढ़े ग्यारह बजे तक। और last date and time for generation of offline challan 11 सितंबर 2020 को होगी साढ़े ग्यारह बजे। Last date for apply through challan during working hours of bank 14 September 2020, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सारी डेट्स की जो है सारी डेट्स जो आपको बता दी गई हैं। और आपका जो सीपीटी एग्ज़ाम होगा वो होगा आपका 27/11/2020 से लेकर 14/12/2020, मीन्स नवंबर और दिसंबर के बीच में ये एग्ज़ाम आपके कंडक्ट करवाए जाने वाले हैं, ठीक है। अब पोस्ट देख लेते हैं। यहाँ पे जो आपकी वैकेंसी है वो देख लेते हैं। यहाँ पे यूआर के लिए constable एग्जीक्यूटिव मेल के लिए आपकी एक हज़ार सोलह एक हज़ार छः सौ इक्यासी है और ई डब्ल्यू एस के लिए थ्री फोर्टी थ्री है, ओ बी सी के लिए सिक्स सिक्स टू, एस सी के लिए पाँच सौ नब्बे, एस टी के लिए एक सौ सत्तावन और आपकी टोटल जो constable एग्जीक्यूटिव की जो मेल की है वैकेंसी टोटल वो तीन हज़ार चार सौ तैंतीस है। Constable executive male ex serviceman and others including backlog S C nineteen and S T fifteen. तो यहाँ पे इनकी जो वैकेंसी है वो यू आर के लिए 94 है, ई डब्ल्यू एस के लिए 90 है, ओ बी सी के लिए 37, एस सी के लिए 52, एस टी के लिए आपकी 24 वैकेंसी है। यहाँ पर आपकी टोटल जो वैकेंसी है वो two thousand two hundred twenty six है, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं constable एग्जीक्यूटिव मेल की ex serviceman commando para 3.2 including backlog S C thirty four and S T nineteen. तो यहाँ पे एक्स सर्विसमैन से रिलेटेड जितनी भी पोस्टें हैं आपकी उसकी जो है पोस्ट है यू आर की है जो आपकी 93 है, ई डब्ल्यू एस की 19 है, ओ बी सी की 37 है, एस सी की 67 और एस टी की 27 है। और टोटल जो आपकी टोटल वैकेंसी जो है वो आपकी 243 है। Constable फीमेल की बात करें अगर एग्जीक्यूटिव में तो यू आर की 933 है, ई डब्ल्यू एस की 202 है, ओ बी सी की 387, एस सी की 322, एस टी की आपकी 94 वैकेंसी है। टोटल जो आपकी वैकेंसी अगर हम फीमेल की देखिए एग्जीक्यूटिव में तो 1944 है टोटल। यहाँ पर अगर हम टोटल वैकेंसी देखें तो आपकी 2801 जो है वो यू आर की है, आपकी पाँच सौ तिरासी जो है वो ई डब्ल्यू एस की है, 1133 आपकी ओ बी सी में है। टोटल वैकेंसी की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे। एस सी की 1037 है और एस टी की 302 है। टोटल जो आपकी वैकेंसी जो है आपकी 5846 है।
तो यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं, हम आपको बता देते हैं एज लिमिट जो है वो इसकी 18 से 25 है और ये आपकी काउंट होगी एक जुलाई 2020 से की स्टार्टिंग से, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने साफ-साफ कह रखा है कि candidates should not have been born earlier than 2 July 1995 and later than 1 जुलाई 2002। तो यहाँ पे इन्होंने साफ कह दिया है कि 1995 2 जुलाई से पहले का बॉन्ड नहीं होना चाहिए और 1 जुलाई 2002 के बाद का बॉन्ड नहीं होना चाहिए। मीन्स इन दोनों के बीच के क्राइटेरिया के बीच का बॉन्ड आपका होना चाहिए। अगर इसेंशियल क्वालिफिकेशन देख लेते हैं और ये आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो 7 सितंबर 2020 से पहले की होनी चाहिए, ठीक है, on the closing date of receipt of online application, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास टेन प्लस टू का सेकंड सीनियर सेकेंडरी का रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड का आपके पास पास हुआ होना सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है। अगर आप education qualification is relaxable up to eleven pass for the, यहाँ पे एक क्राइटेरिया दे रखा है सेवन पॉइंट वन पॉइंट वन का, सेवन पॉइंट वन पॉइंट टू का, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं male candidates must possess a valid driving licence. तो यहाँ पे आपको ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, ठीक है। मोटरसाइकिल और कार का जो आपका ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए on the as on the date of P E M T, ठीक है। Learner licence is not acceptable. तो यहाँ पे आपका लर्नर जो लाइसेंस होगा वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। अगर यहाँ पे आप 7.3 वाला पैरा पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इन लोगों ने ऐसा क्यों क्या रखा है। Candidates who have not acquired the essential educational qualification as on the stipulated date will not be eligible and need not apply. तो यहाँ पे इन लोगों ने क्लियरली कह रखा है कि अगर आपके पास स्टिपुलेटेड डेट तक का ये सारे एजुकेशन क्वालिफिकेशन नहीं है, एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन नहीं है, तो आप इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल नहीं हैं और आपको ये भरना भी नहीं चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बात कर लेते हैं एनसीसी सर्टिफिकेट की। अगर आप एक एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर्स हैं तो आपके क्या क्या बेनिफिट मिलता है वो देख लेते हैं। एनसीसी के अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको 5% का मैक्सिमम मार्क्स जो है एग्जामिनेशन में मिलेगा। एनसीसी का बी सर्टिफिकेट है तो 3%, एनसीसी का ए सर्टिफिकेट है तो 2%। तो यहाँ पे आपको क्या रखा है, the benefit will only be given on production of the original certificate supporting their claim subject to verification at the time of the verification. Means जब आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे उस टाइम पे ये आपका जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट है देखा जाएगा। The crucial date for this purpose will be closing date of receipt of online application. The benefit is not, यहाँ पे क्या रखा है कि एक्स सर्विस मैन के लिए बेनिफिट अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे आपको दे रखे हैं सेंटर्स ऑफ एग्जामिनेशन, मीन्स इन सेंटरों में आपका जो एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। मैं धीरे धीरे स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ, आप देख लीजिए कि कौन सा सेंटर पे आपका रीजन है।
अब यहाँ बात कर लेते हैं सीबीटी की, कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की। आपका जो सीबीटी है वो कैसे कंडक्ट करवाया जाएगा। तो यहाँ पे आपके one objective type multiple choice paper होगा जो कि कंटेन करेगा हंड्रेड क्वेश्चंस को और कैरी करेगा सौ मार्क्स को। मींस आपका जो हर एक क्वेश्चन जो होगा वो एक मार्क्स का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट जो है आपका part A general knowledge current affairs fifty marks का है और मैक्सिमम जो मार्क्स है इसका वो फिफ्टी है। रीजनिंग जो है आपकी ट्वेंटी फाइव मार्क्स की होगी और मैक्सिमम मार्क्स आपके ट्वेंटी फाइव होंगे और आपका टोटल ड्यूरेशन जो है ये आपका नाइनटीन मिनट्स का, नाइन्टी मिनट्स का होगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी पंद्रह मार्क्स और पंद्रह क्वेश्चन होंगे और computer fundamental, M S Excel, M S Word, communication, internet, W W W and web browser etcetera जो होगा आपका टेन मार्क्स का। मीन्स कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होंगे आपके वो टेन मार्क्स के होंगे और मैक्सिमम मार्क्स आपका टेन होगा। नेगेटिव मार्किंग देख लेते हैं, इधर zero point two five marks की है for each wrong answer. Means अगर आप एक क्वेश्चन गलत करते हो, अगर आप चार क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका एक मार्क्स कटेगा। तो यहाँ पर आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग दे रखा है करंट अफेयर का क्या सिलेबस रहेगा, जनरल नॉलेज का क्लास क्या सिलेबस रहेगा, रीजनिंग का क्या सिलेबस है, न्यूमेरिकल एबिलिटी का जो सिलेबस है वो क्या है, computer fundamentals, M S Excel, M S Word, communication, इसका क्या सिलेबस रहेगा वो तो यहाँ पर वो मेंशन कर रखा है। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं फिजिकल जो मेजरमेंट होने वाला है उसकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे एज के अकॉर्डिंग आपको दे रखा है कि जो तीस साल से कम कम के हैं वो उनकी जो सोलह सौ मीटर की रेस होगी उनको टाइम दिया जाएगा सिक्स मिनट का, और जो लॉन्ग जंप होगी वो आपकी चौदह फीट की होगी और हाई जंप आपका जो है थ्री नाइन फीट का होगा। अबाव थर्टी टू फोर्टी ईयर्स जो है वो आपके सामने मेंशन कर रखा है, सात मिनट मिलेंगे आपको तेरह फीट और थ्री सिक्स की आपकी जो है हाई जंप होगी। अबाव फोर्टी ईयर्स मीन्स चालीस से जो ज़्यादा एज के हैं उनके लिए जो सोलह सौ मीटर है वो एट मिनट और लॉन्ग जंप होगी आपकी बारह फीट की, और उनको जो हाई जंप है वो थ्री थ्री दे रखा है, ठीक है। तो ये रहा आपका फिजिकल मेजरमेंट। यहाँ पे हाइट देख लेते हो, जो मिनिमम हाइट आपकी मांगी हुई है वो 170 सेंटीमीटर मांगी है, ठीक है। रिलैक्सेशन वो आप पर डिपेंड करता है कि आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए जिससे आप हाइट में रिलैक्सेशन ले सको, ठीक है। जैसे मैं एसटी की एसटी कैंडिडेट्स की बात करूँ तो उनके पास उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, तब उनको पाँच सेंटीमीटर का जो है रिलैक्सेशन मिल जाएगा। चेस्ट जो है आपकी 81 centimetre with minimum of 4 centimetre expansion मांगा है। मीन्स अगर आपकी बिना फुलाई 81 सेंटीमीटर तो होनी चाहिए मिनिमम, और फुलाने के बाद 4 सेंटीमीटर फूलनी चाहिए और हो जाएगी वो 85 सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पे भी आपको रिलैक्सेशन मिलता है हिली एरियाज में जो लिस्टेड हैं पैरा 11, 13 और 11.13.2.1 और अबव, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपको हिली एरियाज़ में जो है 5 सेंटीमीटर का जो है आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। एसटी कैंडिडेट्स को 5 सेंटीमीटर का है।
फीमेल के लिए देख लेते हैं physical up to thirty years जो है आपका जो फिजिकल है वो 1600 मीटर एट मिनट में, लॉन्ग जंप आपके टेन फीट में और हाई जंप के लिए आपको थ्री फीट दे रखा है, ठीक है। Above thirty to forty years nine minutes होंगे आपको 1600 मीटर के लिए, लॉन्ग जंप आपका नाइन फीट होगा और आपका जो हाई जंप होगा वो टू पॉइंट नाइन फीट होगा, ठीक है। अबव फोर्टी ईयर्स टेन मिनट आपको सोलह सौ मीटर के लिए, लॉन्ग जंप एट फीट और टू पॉइंट सिक्स फीट आपकी हाई जंप होगी। तो यहाँ पे गर्ल्स की जो मिनिमम हाइट है वो वन फिफ्टी सेवन सेंटीमीटर है, ठीक है। रिलैक्सेशन के लिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, वही क्राइटेरिया जो है वो गर्ल्स के लिए भी फॉलो होगा।
तो यहाँ हम बात कर लेते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन की। तो मैं आपको प्रोसीजर पूरा बता देता हूँ कि कैसे कैसे आपका एग्ज़ाम जो है वो एक एक करके कंडक्ट करवाया जाएगा। तो जो आपका पहले सबसे सबसे पहले जो है आपका वो सीबीटी होगा, उसके बाद आपका फिज़िकल होगा, उसके बाद जाके अगर आप इन सबको क्लियर कर लेते हो तब आपका जो फाइनल सेलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे उनका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो यहाँ पे पहला आपका प्रोसीजर होने वाला है सीबीटी, जो आपका जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा वो, उसके बाद फिजिकल और उसके बाद आपका मेडिकल होगा फाइनल सिलेक्शन के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे गाइज मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है कि आपका सिलेबस क्या होगा, आपका जो एग्ज़ाम है वो किस प्रोसीजर में कंडक्ट करवाया जाएगा, उसका क्या क्या क्राइटेरिया होगा, उसमें कौन कौन से सब्जेक्ट आएंगे, कितने मार्क्स के आएंगे, नेगेटिव मार्किंग कितनी होगी, आपका फिजिकल स्टैंडर्ड मैंने आपको बता दिया है, मिनिमम हाइट मैक्सिमम हाइट मैंने आपको इस वीडियो में वो सारी चीज़ें कवर कर दी हैं जो आप जाननी ज़रूरी होती हैं। कोई भी डाउट होता है अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड या अपने सर्टिफिकेट से रिलेटेड तो आप वो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई दूंगा ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए, ठीक है। तो गाइज़ ऐसे ही अगर आपको वीडियो चाहिए, जो आपकी नोटिफिकेशन चाहिए या कोई भी नोटिस जो आता है उसका मैं सबसे पहले आपको कोशिश करता हूँ कि सबसे पहले मैं आपको उसका नोटिस पहुँचाऊँ वीडियो के माध्यम से, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को दबाना मत भूलना, जिससे मैं जब भी कोई वीडियो बनाता हूँ उसका नोटिफिकेशन आपके पास सीधा पहुँच जाएगा, ठीक है। तो गाइज़ आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you so much.